Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग हमारे द्वारा Uttarakhand police special mock series start की गई है, जिसका पार्ट 41 आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ। और ये सीरीज़ आपके अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए भी इम्पॉर्टेंट रहेगी, तो आप सभी लोग हमारी इस सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। आज की इस क्लास में आप सभी को टॉप 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए जाएँगे और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो भी आपको इसी क्लास में ही बताए जाएँगे। तो आप चाहें तो इन पॉइंट्स को नोट डाउन कर सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये पॉइंट्स रहते हैं आपके आगामी एग्जाम के लिए। और देखिए, इस मॉक सीरीज़ में हमारे द्वारा करंट के क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए गए हैं ताकि करंट अफेयर्स भी आपके इसी मॉक सीरीज़ से ही कवर हो जाएँ। तो चलिए आज के इस मॉक सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.7 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रही तमीरा पानी नदी किस राज्य में स्थित है? तो देखिए, हाल ही में खबरों में रही तमीरा पानी जो नदी है ये स्थित है आपके तमिलनाडु राज्य में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तमीरा पानी नदी तमिलनाडु के तिरुनेलवेली, तमिलनाडु राज्य के तिरुनेलवेली जिले में पश्चिमी घाट की पोथीगई पहाड़ियों से निकलती है। तो ये ध्यान रखेंगे, पोथी गई नामक पहाड़ियों से यह नदी निकलती है। और Bengaluru based Ashoka trust for research and the environment के शोधकर्ताओं ने तमिरास परियोजना के तहत तमीरा पानी नदी के जीर्णोद्धार की पहल की है। तो ये ध्यान रखेंगे, हाल ही में ये जो नदी है ये काफ़ी खबरों में रही है, जो कि आपके तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखें, हाल ही में भारत के अगले अटॉर्नी जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए, भारत के अगले अटॉर्नी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है आर वेंकट मणि को।
आर वेंकटरमणि को। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, वरिष्ठ अधिवक्ता आर वेंकटरमणि को भारत का अगला अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया गया है और वह तीन साल तक इस पद पर रहेंगे और इन्होंने मौजूदा अधिवक्ता के के वेणुगोपाल की जगह ली है। ये ध्यान रखेंगे, इस, इनसे पहले कौन थे अटॉर्नी जनरल? के के वेणुगोपाल थे। तो के के वेणुगोपाल की इन्होंने जगह ली है और इनका कार्यकाल जो के के वेणुगोपाल थे, इनका कार्यकाल 30 सितंबर को पूरा हो चुका है। तो जो अटॉर्नी जनरल बने हैं वो कौन बने हैं? आर वेंकटरमणि। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की दुआरे राशन योजना को हाई कोर्ट ने अवैध घोषित किया है? तो देखिए, हाल ही में किस राज्य के पश्चिम बंगाल राज्य के दुआरे राशन योजना को हाई कोर्ट ने अवैध घोषित कर दिया है? ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, ममता बनर्जी के नेतृत्व वाली पश्चिम बंगाल सरकार को गुरुवार को बड़ा झटका मिला है। कलकत्ता हाई कोर्ट ने दुआरे राशन योजना, कलकत्ता जो हाई कोर्ट है इसने दुआरे राशन योजना को कानूनी रूप से अमान्य करार दिया है और इसे राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के खिलाफ बताया गया है। और पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा पिछले साल पिछले साल दुआरे राशन योजना जो है इसकी शुरुआत की गई थी, जिसके तहत लाभार्थियों को घर घर पर सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से राशन सामग्री उपलब्ध कराई जा रही थी। तो इसको अवैध घोषित कर दिया गया है कलकत्ता हाई कोर्ट के द्वारा, तो ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखें, फादर ऑफ जौनसार सम्मान से सम्मानित हैं। तो देखिए, फादर ऑफ जौनसार सम्मान से सम्मानित हैं भाव सिंह चौहान। ऑप्शन सेकेंड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और जौनसार में राजनीतिक जन जागरूकता का जनक कहा जाता है किसको? गुलाब सिंह को। और फादर ऑफ जौनसार सम्मान से सम्मानित है भाव सिंह चौहान। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, चंद राजाओं की वंशावली किस काव्य में दी गई है? देखिए, चंद राजाओं की जो वंशावली है ये दी गई है किस काव्य में? मानोदयी काव्य में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। मानोदयी काव्य की रचना किसके द्वारा की गई पूछा जा सकता है आपसे, तो कवि भरत के द्वारा। कवि भरत द्वारा मानोदयी काव्य की रचना की गई है। और इस काव्य की रचना किस भाषा में हुई है? संस्कृत भाषा में। संस्कृत भाषा में इस काव्य की रचना की गई है। और कवि भरत को ज्योति कराई की उपाधि किसने दी, ये भी आपका महत्वपूर्ण है। कवि भरत को ज्योति कराई की उपाधि दी गई थी और किसके द्वारा दी गई थी? जहांगीर के द्वारा। जहांगीर के द्वारा इन्हें ज्योति कराई की उपाधि दी गई थी। अगला क्वेश्चन देखें, उद्योत चंद ने बधाणगढ़ का किला कब जीता था? तो देखिए उद्योत चंद ने बधाणगढ़ का जो किला था ये कब जीता था? 1678 में। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए बधाणगढ़ जो है ये पिंडर नदी का ऊपरी क्षेत्र है, जो कि गढ़वाल और कुमाऊं, जो कि गढ़वाल और कुमाऊं का विभाजक था। बधाणगढ़ गढ़वाल और कुमाऊं का क्या क्या था? विभाजक था। और बधाणगढ़ के युद्ध में युद्ध उद्योत चंद का जो सेनापति था जिसका नाम था मैसूसा, मैसूसा, तो इसी बधाणगढ़ के युद्ध में इसका सेनापति मैसूसा मारा गया था। और उद्योत चंद के समय गढ़वाल का शासक कौन था पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है फतेह शाह। उस समय गढ़वाल का शासक कौन था? फतेह शाह था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है निम्न में से सेब के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध जिला है। तो देखिए सेब के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध जिला है उत्तरकाशी जिला। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए उत्तरकाशी का जो हर्षिल क्षेत्र है, हर्षिल क्षेत्र में सेब का बागान लगाने का श्रेय किसे दिया जाता है? फ्रेडरिक विल्सन को दिया जाता है। और हर्षिल जो है ये उत्तरकाशी जिले का एक प्रमुख पर्यटक स्थल है और इसे भारत का मिनी स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है गोवासा ताम्रपत्र से संबंधित शासक था। तो देखिए गोवासा ताम्रपत्र से संबंधित जो शासक था ये था ज्ञानचंद। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। गरुड़ ज्ञानचंद की अगर हम बात करें तो ये उनतीसवां चंद शासक था और फिरोज शाह तुगलक ने ज्ञानचंद को किसकी उपाधि दी थी? गरुड़ की उपाधि दी थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लीजिए। आपसे पूछा जाए कि ज्ञानचंद को गरुड़ की उपाधि किसने दी थी, तो किसने दी थी? फिरोज शाह तुगलक ने। और और ज्ञानचंद का जो राज चिन्ह था वो भी क्या था? गरुड़ ही था। और गोवासा ताम्रपत्र का संबंध ज्ञानचंद से है। और इसके अलावा सेरा खड़कोट ताम्रपत्र जो है, तो सेरा खड़कोट ताम्रपत्र में इसे राजधिराज महाराज कहा गया है। किसको? ज्ञानचंद को। और बालेश्वर ताम्रपत्र, बालेश्वर मंदिर से भी ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं, तो बालेश्वर मंदिर ताम्रपत्र का संबंध किस चंद शासक से, से था, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। आप कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर, अगर नहीं आता है तो आपको कमेंट के माध्यम से आंसर बता दिया जाएगा। बालेश्वर मंदिर ताम्रपत्र का संबंध किस चंद शासक किस चंद शासक से था। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। अगला क्वेश्चन है, खसों को शूद्र वर्ग में सम्मिलित किया गया था। देखिए खस जो थे, खस प्रजाति के लोग, इनको शूद्र वर्ग में सम्मिलित कर दिया गया था और किस वर्ष किया था? वर्ष उन्नीस सौ पिचासी में। ऑप्शन सेकेंड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए उत्तराखंड में आने वाली प्रथम प्रजाति की अगर हम बात करें तो ये कौन सी प्रजाति थी? ये थी कोल।
उत्तराखंड आने वाली प्रथम प्रजाति कोल थी और कोल के बाद उत्तराखंड में किसका आधिपत्य हुआ? किरातों का। किरातों का आधिपत्य हुआ कोल के बाद। और किरातों के बाद जो उत्तराखंड आने वाली प्रजाति थी वो कौन सी प्रजाति थी? ये थी आपकी खस प्रजाति। तो ये ध्यान रखेंगे, किरातों के बाद उत्तराखंड में खस प्रजाति का उल्लेख मिलता है। और खसों में एक प्रथा हुआ करती थी जो कि थी घर जमाई रखने की प्रथा। तो घर जमाई रख रखने की प्रथा थी खस प्रजाति में। और इसके अलावा टिकुआ प्रथा और झटेला प्रथा ये भी खसों में ही व्याप्त थी। और इस प्रजाति के लोग अपनी सबसे बड़ी पुत्री को क्या कर देते थे? मंदिरों में दान कर देते थे। तो ये कौन से ऐसी प्रजाति थी जो अपने सबसे बड़ी पुत्री को, ज्येष्ठ पुत्री को मंदिरों में दान देती थी? तो ये पूछा जा सकता है आपसे, आपको याद रखना है, खस प्रजाति थी। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में सर्वप्रथम गंधक की खोज की गई। तो देखिए, उत्तराखंड में सर्वप्रथम गंधक की जो खोज की गई थी ये वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। राज्य में सर्वप्रथम गंधक की खोज वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में चमोली जनपद के चमोला चमोली जनपद के रूप गंगा रूप गंगा घाटी में की गई थी। और चमोली के मंदाकिनी घाटी में मैग्नेसाइट के भंडार पाए गए हैं। ये ध्यान रखेंगे, जो मंदाकिनी घाटी है यहाँ की, मंदाकिनी घाटी, यहाँ पर किसके भंडार पाए गए हैं? मैग्नेसाइट के भंडार पाए गए हैं। और अलकनंदा नदी व पिंडर नदी के बालू में सोना मिलता है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, गुप्त काल में गुप्त काल के चांदी के सिक्कों को क्या कहते थे? तो देखिए, गुप्त काल में जो चांदी के सिक्के होते थे उनको क्या कहा जाता था, ये आपको बताना है। आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा आपको इस सेशन को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। अगला क्वेश्चन देखें, गुप्त काल के चांदी के सिक्कों को क्या कहते थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रूपक। गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को कहा जाता था रूपक। देखिए, गुप्त काल की अगर हम बात करें तो गुप्त काल में प्रमुख तीन प्रकार के सिक्कों का चलन हुआ करता था, जो कि कौन-कौन से सिक्के थे? एक तो थी आपकी दिनार, दूसरी रूपक और तीसरा था कार्षापण। कार्षापण, तो ये ध्यान रखेंगे। जो आपके सोने के सिक्के होते थे, सोने के सिक्के जो होते थे उनको क्या कहा जाता था? उनको दिनार कहा जाता है, दिनार कहा जाता था। चांदी के जो सिक्के होते थे इनको रूपक कहा जाता था और जो तांबे के सिक्के होते थे, जो तांबे के सिक्के होते थे उनको कार्षाण पर या कर्षाण पर कहा जाता था। तो ये ध्यान रखेंगे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका। अगला क्वेश्चन देखिए, आईएमएफ की पूंजी किसके योगदान से बनती है? तो देखिए आईएमएफ की जो पूंजी है, आईएमएफ का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड, ये ध्यान रखेंगे। तो आईएमएफ की जो पूंजी होती है ये किसके योगदान से बनती है? सदस्य राष्ट्र के योगदान से। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है ये एक अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संगठन है, ये एक अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक संगठन है और इसकी स्थापना कब की गई थी? वर्ष 1945 में वाशिंगटन डीसी में इसकी स्थापना की गई थी। और आईएमएफ में वास्तविक रूप से आईएमएफ ने वास्तविक रूप से अपना कार्य कब शुरू किया था? तो देखिए आईएमएफ जो है इन्होंने वास्तविक आईएमएफ ने वास्तविक रूप से अपना कार्य 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को शुरू किया था और इसकी पूंजी सदस्य राष्ट्र के योगदान से बनती है और मौद्रिक सहयोग को ये प्रोत्साहित करती है। अगला क्वेश्चन है, बंगाल का विभाजन किसके शासनकाल के दौरान हुआ था? तो देखिए बंगाल का जो विभाजन हुआ था ये किसके शासनकाल के दौरान? लॉर्ड कर्जन के शासनकाल के दौरान हुआ था। ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में 20 जुलाई 1905 को बंगाल का विभाजन जो है इसकी घोषणा की गई थी। और बंगाल विभाजन जो है ये कब से प्रभावी हुआ था? 16 अक्टूबर 1905 से ये प्रभावी हुआ था। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन है किस भारतीय राज्य को पाँच नदियों की भूमि कहा जाता है? तो देखिए ये भारतीय राज्य है आपका पंजाब राज्य, जिसे पाँच नदियों की भूमि कहा जाता है। भारतीय राज्य पंजाब पाँच नदियों की भूमि कहलाती है और यहाँ बहने वाली जो पाँच नदियाँ हैं वो कौन-कौन सी है? एक तो है आपकी ब्यास नदी, दूसरा है सतलज नदी, तीसरी है रावी नदी, चौथी है चिनाब नदी और पांचवी नदी है ये है झेलम नदी। तो ये पाँच नदियाँ यहाँ पे बहती है, इसलिए इस भारतीय राज्य को क्या कहा जाता है? पाँच नदियों की भूमि कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अधिनियम काला बिल के रूप में जाना जाता था? तो देखिए काला बिल के रूप में जाना जाता था कौन सा अधिनियम? ये था आपका रॉलेट अधिनियम यानी रॉलेट एक्ट। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ पे आपका राइट आंसर है। देखिए 18 मार्च 1919 में केंद्रीय विधान परिषद में पारित हुआ था रॉलेट एक्ट और यह एक्ट काला बिल के रूप में जाना जाता था। और इस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजी जो सरकार थी, इस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजी सरकार जिसको जब चाहे बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद कर सकती थी और इस कानून को बिना वकील, बिना दलील और बिना अपील का कानून भी कहा गया और भारतीय जनता द्वारा इस कानून को काला कानून कहा गया। ये ध्यान रखेंगे, काला बिल या फिर काला कानून इसको कहा जाता था रॉलेट एक्ट को। अगला क्वेश्चन है, अरुण जखमोला किस क्षेत्र के राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं? तो देखिए जो अरुण जखमोला है ये किस किस खेल में, सॉरी किस खेत नहीं खेल हो जाएगा यहाँ पे, किस खेल के राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं? तो अरुण जखमोला जो हैं ये किस खेल के, वॉलीबॉल के राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जिन्होंने अभी भी सेशन को शेयर नहीं किया है आप सभी लोग जल्दी से मिलकर इसको सेशन को शेयर कर दीजिएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण ये सेशन है आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्जाम के लिए। साथ ही साथ ये सेशन आपके अदर उत्तराखंड एग्जाम जैसे कि पटवारी, लेखपाल और फॉरेस्ट गार्ड सभी के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो एंड तक बने रहें इस सेशन में। आपको आज का ये सेशन कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करके बताइएगा। देखिए अगला है आपका चौराहा नामक समाचार पत्र का प्रकाशन कहाँ से होता है? चौराहा नामक जो समाचार पत्र है इसका प्रकाशन होता है कहाँ से? काशीपुर से। ऑप्शन सेकंड यहाँ पे आपका राइट आंसर है। और चौराहा, इसके अलावा एक और पत्र था जिसका नाम था बिगुल। तो बिगुल नामक जो समाचार पत्र है इसका प्रकाशन भी काशीपुर से ही होता है, होता था। और इसके अलावा वाणी प्रवाह, वाणी प्रवाह समाचार पत्र ये भी काशीपुर से निकलता है। और देखिए काशीपुर जो है ये उधम सिंह नगर जनपद में स्थित है और उधम सिंह नगर जनपद का एक नगर और है जिसका नाम है रुद्रपुर। तो रुद्रपुर से कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित होता है? पर्वत पुत्र। ये ध्यान रखेंगे, पर्वत पुत्र नामक जो समाचार पत्र है ये रुद्रपुर से प्रकाशित होता है। अगला क्वेश्चन है, केशोराय मठ किस जनपद में स्थित है? देखिए केशोराय मठ की अगर हम बात करें तो ये स्थित है आपके पौड़ी जनपद में। ऑप्शन थर्ड यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। केशोराय मठ जो है इसकी स्थापना सोलहवीं शताब्दी में की गई थी और यह मठ कहाँ पर स्थित है? पौड़ी गढ़वाल के श्रीनगर में, श्रीनगर में यह मठ स्थित है। और देखिए वर्ष 2013 में जो भयंकर आपदा आई थी तो आपदा के कारण यह जो मठ था वो क्षतिग्रस्त हो गया था। और देखिए अलकनंदा नदी के तट पर स्थित यह मठ है केशोराय मठ, और ये उत्तर उत्तराखंड शैली का बना अत्यंत सुंदर मंदिर है। और कहा जाता है कि इस मंदिर का निर्माण महीपति शाह के शासनकाल में केशोराय ने कराया था। केशव राय नाम के एक व्यक्ति ने कराया था और इन्हीं के नाम पर यह केशोराय मठ कहलाया था। और इसके अलावा श्रीनगर में एक और मठ है जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है शंकर मठ। आप कमेंट करके बताएँ कि शंकर मठ का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था। जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, जो भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आप सभी लोग भी सपोर्ट कीजिए Study with Aim को, आप सभी को इतना अच्छा कंटेंट यहाँ पे प्रोवाइड कराया जा रहा है। अगला देखिए, गैरसैंण विकास परिषद का गठन किया गया। गैरसैंण विकास परिषद जो थी इसका गठन वर्ष 2014 में किया गया। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, वर्ष 2014 को गैरसैंण व अल्मोड़ा के चौखुटिया को मिलाकर, अल्मोड़ा के चौखुटिया को मिलाकर गैरसैंण विकास परिषद का गठन किया गया। गैरसैंण व अल्मोड़ा जनपद के चौखुटिया को मिलाकर गैरसैंण विकास परिषद का गठन किया गया। और वर्ष 2017 की अगर हम बात करते हैं तो 2017 में गैरसैंण में विधानसभा सत्र प्रारंभ हुआ और वर्ष 2015-16 में गैरसैंण को नगर पंचायत का दर्जा भी दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, पोखू देवता मंदिर किस जनपद में स्थित है? देखिए, पोखू देवता का जो मंदिर है ये है आपके उत्तरकाशी जनपद में। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है आपका, ये ध्यान रखेंगे। और पोखू देवता मंदिर उत्तरकाशी के कहाँ पर स्थित है? मोरी गांव में स्थित है। और पोखू देवता मंदिर में देखिए एक विशेषता है यहाँ पे, जो देवता है, देवता का दर्शन करना यहाँ पे वर्जित रहता है, देवता के यहाँ पे दर्शन नहीं किए जाते। और जो पुजारी होता है मंदिर का वो भी यहाँ पर पीठ करके ही पूजा करता है। और पोखू जो देवता है इन्हें न्याय का देवता भी कहा जाता है, ये ध्यान रखेंगे। तो ये मंदिर है आपके उत्तरकाशी जनपद में। तो ओके गाइस, आज के इस सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। और जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।